A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education पे। शाम के आठ बज चुके हैं और आप लोग भी आशा करते हैं कि अब सब कोई जुड़ चुके होंगे। आज सेट नंबर बारह लेकर आए हैं आप सभी छात्रों के लिए और सभी के सभी महत्वपूर्ण यहाँ पे एमसीक्यूज हैं। आप लोग सभी इस क्यूज को अटेंड करें रेगुलरली हमारे साथ जुड़कर यहाँ पे शाम को आठ बजे। इसका pdf जो है अभी इसके थोड़ी देर के बाद यानी कि वीडियो खत्म होते ही सारे pdf कल का भी और आज का भी आपको शेयर कर दिया जाएगा। तो आप लोग को टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा YT Education का, तो लिंक अबाउट में दिया हुआ है चैनल के अबाउट में, या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल में टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड है तो। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट शुरुआत करने से पहले कि चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन यहां से आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। लगातार हमेशा निरंतर अभ्यास करते रहिए तो जाके सफलता आपके कदम चूमेगी, बिल्कुल निश्चित है। इधर उधर की बातों में ज़्यादा ध्यान ना दें। जी हाँ, कौन किसका गर्लफ्रेंड है, कौन किसका बॉयफ्रेंड है, इन सभी चीज़ों से अगर आप जिस दिन दूर हो गए उस दिन सफलता पा लेंगे। क्योंकि आज के जनरेशन का सबसे बड़ा, जी हाँ, सबसे बड़ा फेलुअर होने का कारण यही है कि वो अपनी लाइफ नहीं देखते हैं, दूसरों की लाइफ में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखलाते हैं। तो अपनी लाइफ में इंटरेस्ट देखिए, देखिए आपका पूरा जीवन कितना इंटरेस्टिंग है, ये आप सोच नहीं सकते हैं। चलिए इसी एक शुभ विचार से शुरुआत करते हैं। लेकिन आप सभी को मैं बोलना चाहूँगा कि सुबह छः बजे से लेकर शाम के आठ बजे तक आपको चार वीडियो दिए जा रहे हैं। इन चारों को अटेंड कीजिए, क्योंकि ये पूरे बिहार के एग्जाम को कवर कर रहा है। बिहार कांस्टेबल, बिहार वनरक्षी, बिहार वनपाल, फॉरेस्ट रेंजर, बिहार कांस्टेबल, उसके अलावा बिहार मेंस के लिए पीटी और मेंस दोनों के लिए, एसआई के लिए और बीपीएससी ऑल्सो। तो यहाँ पे सुबह छः से शाम को आठ बजे के बीच में ये चार क्लासेस आपको शेयर कर रहा हूं। अब चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। प्रश्न आ चुका है आपके सामने, हर कोई आंसर करेगा। जो भी लोग नए जुड़ रहे हैं एक दूसरे को शेयर कर देंगे जरूर से। दोस्तों, दृष्टि के पश्चिदीपी सिद्धांत के आधार पर निर्मित होता है, क्या निर्मित होता है दोस्तों, क्या निर्माण होता है? जी हाँ, दृष्टि के पश्चिदीपी सिद्धांत के आधार पर बिल्कुल यहाँ पे कैमरा निर्मित होता है। किसका आंसर ए कर लीजिएगा। मानव नेत्र कैमरे की तरह कार्य करता है। किसकी तरह? कैमरे की तरह। ह्यूमन आई जो होता है वो, जी हाँ, स्पष्ट दृष्टि की अगर न्यूनतम बात करें तो 25 सेंटीमीटर होते हैं। ठीक है, स्पष्ट जो दूरी है हम साफ साफ देख सकते हैं 25 सेंटीमीटर चीजों को। निकट दृष्टि दोष क्या होता है और दीर्घ दृष्टि दोष क्या होता है, ये मैं आपको पहले भी बताया था। जिसको निकट दृष्टि, जिसको मायोपिया कहते हैं। मायोपिया में क्या होता है कि इसमें दूर की वस्तु हमें दिखाई नहीं देती है, उसे हम लोग निकट कहते हैं। जस्ट उल्टा होता है ये, समझिएगा चीजों को। निकट दृष्टि तो उसमें दूर की चीजें नहीं दिखाई देगी और दूर दृष्टि तो उसमें निकट की चीजें नहीं दिखाई देंगी, तो ये होता है। और दूर दृष्टि जिसको क्या कहते हैं दोस्तों, तो हाइपर या हाइपर मेट्रोपिया, और इसको कहते हैं मायोपिया निकट को। ठीक है, चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों दो पे।
घरेलू रेफ्रिजरेटर में सामान्यतः कौन सा प्रशीतक का प्रयोग होता है? आंसर करेंगे यहाँ पे सभी के सभी। बिल्कुल आंसर डी आ रहा है जिनका सही उत्तर करें, फ्रियॉन का उपयोग होता है दोस्तों। जी हाँ, रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज में दरवाजा खोलते ही रेफ्रिजरेटर, जी हाँ, पूरे रूम को क्या कर सकता है, तो गर्म कर सकता है। आप अगर रूम में अपने रेफ्रिजरेटर रखते हैं और उसको खोल के छोड़ दीजिए तो आपका रूम का जो टेम्परेचर है वो गर्म हो जाता है। उसका कुछ कारण होता है दोस्तों। जी हाँ, कारण क्या है कि रेफ्रिजरेटर में जो वस्तु को कम ताप पर रखा जाता है और वही उसका जो ताप है उसको पूरे रूम को ठंडा करने में, जी हाँ, वो क्या होगा कि सारी चीज़ों को वाष्पित करेगा और वो पूरा रूम जो है हीट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, जिससे कि वस्तु में, घर में आपके जो सामान रखा वो भी खराब होने के चांसेस बढ़ते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों कि रेफ्रिजरेटर का आविष्कारक कौन है? ये क्वेश्चन बिहार दरोगा में पूछा गया है। रेफ्रिजरेटर का आविष्कारक कौन है? हैरिसन और टिनिंग। लिख लीजिएगा यहाँ पे, जी हाँ, एक कॉपी पेन लेके बैठिए, हैरिसन और टिनिंग ये जो है इसके आविष्कारक हैं। सवाल नंबर तीन दोस्तों, कुहारा यानी कि जो स्प्रेयर होता है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पे काम करता है? कोहरा जो है दोस्तों ये बर्नौली थ्योरम पे काम करता है। किसके थ्योरम पे? जी हाँ, बर्नौली, बर्नौली के प्रमेय पे यानी कि थ्योरम पे। दोस्तों जब कोई भी आदर्श द्रव किसी नली में रखी जाए और उसको प्रवाह में बहाया जाए तो उससे क्या होगा, तो जो भी मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर उसके एकांक आयतन होंगे उसकी कुल ऊर्जा, जी हाँ, उसकी कुल ऊर्जा दोस्तों यानी कि जिसमें दाब होगा, गतिज ऊर्जा होगा, स्थितिज ऊर्जा होगा, है ना, सबका योग नियत होता है। इसलिए यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों, सोच समझ के, जी हाँ, आंसर ए हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे चार पे, दो रेल पटरियों के बीच धातु के किस प्रयोजन के लिए गैप छोड़ा जाता है? फटाफट आंसर करते हैं यहाँ पे, और जितने भी लोग मेरे भाई बंधु जुड़ रहे हैं एक दूसरे को शेयर कर दीजिएगा वीडियो। बिल्कुल, रेखीय प्रसार के लिए, जी हाँ, रेल पटरियों के बीच जो धातु प्रसार के लिए गैप छोड़ा जाता है वो किस लिए, तो रेखीय प्रसार के लिए होता है, और पटरियां टेढ़ी ना हो जाए इसलिए ये यहाँ पे गैस, जो गैस का उपयोग हो रहा है, जो तो यहाँ पे जो गैप है, सॉरी माफ कीजिएगा, ये जो गैप है इसको हम लोग छोड़ते हैं, ठीक है, यहाँ पे गैप को छोड़ देते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पांच की तरफ। एक खगोलीय मात्रक निम्नलिखित में से किसके बीच की औसत दूरी है, बताइए। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जी हाँ दोस्तों याद रखेंगे सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को माप सकते हैं हम लोग, जी हाँ, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के द्वारा पृथ्वी और सूर्य के बीच की औसत दूरी को कहते हैं खगोलीय मात्रक, ठीक है। चलिए, और एक दोस्तों ब्रह्मांड में अगर हम बात करें तो मंदाकिनियां कितनी है, ये क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएससी में। तो ब्रह्मांड में कुल मंदाकिनियां हैं दोस्तों ten to the power eleven, जी हाँ मंदाकिनियां हैं, याद रखेंगे। सवाल नंबर छह पे चलते हैं दोस्तों, फिर से एक क्वेश्चन रेफ्रिजरेटर से। तो रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाता है क्योंकि, बिल्कुल, क्योंकि इसमें न्यूनतम जो है तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय रह जाते हैं। ठीक है, न्यूनतम तापमान होगा तो ज़्यादा ठंड होगा उसमें, और ठंड के चलते वो मर जाते हैं, ऐसा इसलिए इसमें जो फल वगैरह रखे जाते हैं काफ़ी दिनों तक खराब नहीं हो पाते हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों सेवन पे। चलिए आंसर यहाँ पे ए कर लीजिएगा, वहाँ पे छः का। और ब्लास्टिंग पेपर द्वारा स्याही के अवशोषण में निहित है, जल्दी से आंसर करेंगे। और यहाँ पे कुछ मैं बात कहना चाहूँगा आप लोगों को, आप लोग जितने भी लोग पढ़ रहे हैं लगातार प्रैक्टिस घर पे भी कीजिए, ऐसा नहीं है टॉपिक उठा उठा के। मैं आपको हर दिन तो अलग अलग टॉपिक पे क्वेश्चन सिनेरियो ला रहा हूँ अभी तक, लेकिन जब ये प्रैक्टिस सेट जब आपका क्रैश कोर्स में बदल जाएगा तो वहाँ पे क्वेश्चन अलग अलग जगह से रहेंगे, इसलिए आप लोग घर पे बैठे बैठे प्रैक्टिस जरूर करेंगे। ठीक है, सेवन का आंसर करेंगे दोस्तों। ब्लास्टिंग पेपर द्वारा स्याही के अवशोषण में निहित होता है, जी हाँ, कोशिका क्रिय घटना, आंसर कर लेंगे दोस्तों। और दोस्तों एक सबसे बड़ी चीज़ है कि ब्लास्टिंग पेपर जो स्याही होता है उसको शीघ्र सोख लेता है, ठीक है, स्याही को, और क्योंकि इनमें जो बने छोटे छोटे छिद्र होते हैं, केश नली होती है, उसकी तरह ये कार्य करता है। चलिए सवाल नंबर एट पे चलते हैं। व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? वैसलीन जो है वो पेट्रोलियम से आता है दोस्तों, याद रखिएगा, आंसर डी कर लेंगे यहाँ पे। और पेट्रोलियम पदार्थ के अनेक अवयव भी होते हैं, जैसे कि उनके उप उत्पादक होते हैं, जैसे कि नेप्था, स्नेहक, तेल, कोल तार, किरासन, जी हाँ किरासन तेल जो होता है, ठीक है, ये उसके उत्पादन है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं नौ पे। दोस्तों जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं हैं? सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और आशा करते हैं कि आप लोग वीडियो को एक बार और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपके जितने भी भाई बंधु को छूटा हुआ है चीजें उन तक पहुंच सके। एग्जैक्टली, जिनका उत्तर यहाँ पे ए आ रहा है दोस्तों, तांबा, जस्ता और निकेल होता है, याद रखिएगा। जर्मन सिल्वर में कौन सी धातुएं होती हैं? तो तांबा, जस्ता और निकेल होता है। जर्मन सिल्वर में सिक्सटी परसेंट तांबा, बीस परसेंट जस्ता और बीस परसेंट दोस्तों आपका या निकेल मौजूद रहता है। तो ये आप थोड़ा सा लिख लीजिएगा साइड में। क्वेश्चन नंबर टेन, मरकरी यानी कि पारा क्या है दोस्तों? देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि पारा कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो आप सॉरी पारा का जो परिभाषा है वो पूछा गया है, प्रकार नहीं परिभाषा पूछा गया है। तो देखिए मरकरी जो होता है इसको हम लोग पारा यानी कि एक तरह का द्रव है ये, और तापमापी में पारा का हम लोग उपयोग करते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे दोस्तों अगर थर्मामीटर यूज करते होंगे बुखार नापने के लिए तो उसमें पारा रहता है। पारा जो होता है दोस्तों सीनेबार अयस्क से प्राप्त होता है हमें, और पारा को उच्च चमक और उच्च क्वथनांक के कारण शरीर में ताप मापने वाला थर्मामीटर में भी हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर, और एक बात और क्वेश्चन और पूछा गया, ये बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया है कि पारा जो होता है दोस्तों वो कितनी डिग्री सेल्सियस पर जम जाता है।
तो ये आंसर कर लीजिएगा दोस्तों, 39 डिग्री सेल्सियस पे ही ये जम जाता है। ठीक है, चलिए सवाल नंबर चलते हैं 11 पे। नीचे दिए गए ईंधन में से इसमें सर्वाधिक उष्मीय मान क्या है? चलिए आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, बिल्कुल प्राकृतिक गैस। जी हाँ, D is the right answer दोस्तों, नोट कर लेंगे। कोक, लकड़ी, पत्थर का कोयला से अधिक से अधिक उष्मीय मान प्राकृतिक गैस का है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 12 पे। दोस्तों प्रदूषकों के रूप में फिनोलिक्स को गंदे पानी से किसका प्रयोग करके निकाला जा सकता है? सवाल सारे इंपॉर्टेंट है, जो भी छात्र यहाँ पे रेंज ऑफिसर्स के लिए भी आवेदन किए हैं या इन्फोर्समेंट ऑफिसर के लिए आवेदन किए हैं या फिर एएसआई स्टेनो के लिए आवेदन किए हैं, तो वो छात्र जरूर देखें, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन वहां से एग्जैक्ट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं। सवाल चलते हैं 12 पे, आंसर कीजिएगा दोस्तों। It's a D, बहुलक अधिशोक होते हैं, अधि अधिशोषक होते हैं, याद रखिएगा। क्योंकि देखिए प्रदूषकों के रूप में अगर हम बात करें तो फिनोलिक्स है ना, फिनोलिक्स देखिए लिख लीजिएगा इसको, फिनोलिक्स जो होता है दोस्तों यहाँ पे वो गंदे पानी से बहुलक अधिशोषक को प्रयोग करके निकाला जा सकता है। और जल प्रदूषण का प्रमुख कारण मानव जाति का अवशिष्ट पदार्थों को जल में प्रवाहित करना ही होता है। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं 13। दोस्तों नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? तो याद रखिएगा यहाँ पे प्रोटीन का। जी हाँ, आंसर क्या कर लेंगे, B is the correct answer. चलिए आंसर करिएगा। और एक क्वेश्चन दोस्तों, नाइट्रोजन जो है वायु में कितना प्रतिशत होता है? बहुत बार बता चुका हूं, तो बिल्कुल 78% होता है नाइट्रोजन वायु में। सवाल नंबर 14 दोस्तों, अधिक पैदावार वाले पौधे तैयार किए जा सकते हैं। जी हाँ, आंसर करेंगे किसके द्वारा होते हैं दोस्तों? यहाँ पे आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 14 का, जल्दी से आंसर कर सकते हैं, तो यहाँ पे फटाफट आंसर कीजिएगा। अधिक पैदावार वाले पौधे दोस्तों संक्रमण द्वारा, जी हाँ संकरण, संकरण के द्वारा तैयार किए जा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर बी कर लीजिएगा। ओके, और अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। उस स्थिति में एक जैसा जोड़ा पैदा होता है जब, बिल्कुल जब एक निषेचित अंडे में दो टुकड़े हो जाते हैं। जी हाँ, आंसर यहाँ भी आप बी कर लेंगे। और एक बात बताइए यहाँ पे आप लोग, जी हाँ, अर्धसूत्री जो विभाजन जो आप मियोसिस कहते हैं जिसको आप लोग, ठीक है, तो ये कब यहाँ पे इसको संपादित किया गया, यानी कि इसको लाया गया और कौन लाया, कौन सा वैज्ञानिक था वो? ये क्वेश्चन पूछा गया है बीपीएससी में और यहाँ पे इस भी पूछ सकता है मेंस में, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा दोस्तों। आपको बता देना चाहते हैं कि 1905 में, जी हाँ 1905 में फार्मर और मूरे, उनका नाम था फार्मर एवं मूरे, दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने अर्धसूत्री विभाजन को, जी हाँ, मियोसिस नाम दिया था। ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन की सर्वप्रथम खोज बिजमैन ने की थी और इसकी खोज किसने की थी? तो बिजमैन ने की थी, लेकिन ये नाम मियोसिस किसने दिया था? तो फार्मर और म्यूरे ने। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे 16 पे।
लाइकेन क्या है? शैक जिसको कहते हैं, लाइकेन क्या होता है? तो लाइकेन जो है एक तरह का सहजीवी है दोस्तों, जिनका उत्तर डी आ रहा है, बिल्कुल उत्तर करेक्ट कर रहे हैं। और फटाफट आंसर कीजिए आप लोग, जितने देखिए बहुत लेजी हो रहे हैं आप लोग, आंसर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के यहाँ पे सही होने चाहिए आई थिंक, आशा करते हैं। और जितने भी यहाँ पे मेरे भाई बंधु देख रहे हैं, एक बार प्लीज़ वीडियो को अपने दोस्तों के ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ताकि ऐसे ही लगातार क्यूज सेक्शन आपके लिए लेकर आ सके हम। चलिए सहजी दोस्तों, यहाँ पे एक बात और बता दें कि सजीवन में यानी कि पूरे जीवन काल में दो जीवों पर परस्पर लाभकारी संबंध होता है, एक कवक और एक शैवाल। जी हाँ, और ये दोनों ही मिलकर लाइकेन का निर्माण करते हैं, कवक और शैवाल, याद रखिएगा। सवाल नंबर सत्रह पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी शाखा जीवित जीवों की उन्हीं जातियों के अपने निर्जीवी परिवेश के साथ अंततः क्रिया से संबंधित है? अंततः, जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, यहाँ पे अंतः क्रिया से संबंधित है। जी हाँ, स्वपारिस्थितिकी, याद रखिएगा दोस्तों, हम लोग कहते हैं इसको एंटोक्लॉजी। जी हाँ दोस्तों, स्वपारिस्थितिकी, ठीक है। आंसर क्या कर लेंगे, ए कर लेंगे आप यहाँ पे। और आपको बता दें कि एनाटॉमी दोस्तों यह जीवन विज्ञान की वह शाखा है जो कि शरीर की आंतरिक संरचना के अध्ययन से ये संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर अठारह पे चलते हैं। नीचे लिखी कौन सी वह प्रक्रिया है जो कि वायु को प्रदूषित नहीं कराती है? तो ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, और वायु इससे प्रदूषित नहीं होता है। आंसर करेंगे दोस्तों। जी हाँ, प्रकाश संश्लेषण से हमें कोई भी घाटा नहीं है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में पौधे अपना जो है भोजन तैयार करते हैं, और जब वो भोजन तैयार करके अपने आप को पूर्ति कर लेते हैं तो वो हमें ऑक्सीजन देते हैं, तो यानी हमें इससे तो फायदा है, बाकी सारी चीज़ों से यहाँ पे हमें नुकसान हो सकते हैं। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे उन्नीस पे। लाल रक्त कणिकाओं का औसत जीवन काल लगभग कितने समय का होता है? देखिए अभी जितने भी क्यूज मैं आपको लगातार दे रहा हूं उसमें एक चीज़ आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जीके में सबसे ज़्यादा जीएस के क्वेश्चन रह रहे हैं, ठीक है। तो कुछ दिनों के बाद, मतलब दो चार क्यूज और करने के बाद आपको हिस्ट्री और ज्योग्राफी के क्वेश्चन ज़्यादा दिखेंगे। तो मैं सारा चीज़ जो है टॉपिक वाइज भी लेकर चल रहा हूँ, हर क्वेश्चन में सारा क्वेश्चन रहता है, लेकिन थोड़ा टॉपिक वाइज भी चल रहा हूँ, है ना। तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा आप लोग चीज़ों को ध्यान रखेंगे इन सब चीज़ों का। और लाल रक्त कणिकाओं का औसत जीवन काल लगभग होता है दोस्तों, आंसर कीजिएगा सौ से एक सौ बीस दिन का, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए सवाल नंबर चलते हैं बीस पे। दोस्तों चालनी पट्टिका एक भाग है, चालनी पट्टिका जो है, जी हाँ, किसका भाग है? तो पोषवाह का, यानी कि फ्लेम का। नोट कर सकते हैं दोस्तों, आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। और जो फ्लेम होता है वो पत्तियों द्वारा बनाए गए भोजन को पौधों के अन्य भागों में पहुंचाता है, इसलिए आंसर यहाँ पे क्या करेंगे, डी कर लेंगे। दोस्तों जाइलम क्या होता है?
तो दोस्तों यह भी एक संवहन उत्तक है, याद रखेंगे। जाइलम का जो जल और खनिज लवण का जो संवहन होता है, यांत्रिक होता है, उसको दृढ़ता प्रदान करने का मुख्य कार्य करता है ये, ठीक है। सवाल नंबर 21 पे चलते हैं दोस्तों, फटाफट आंसर करते हैं। भारत का केंद्रीय औषधि यह अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारत का केंद्रीय औषधीय अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, डी लखनऊ में है, नोट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे। और राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान कहाँ है भाई? राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र है गुड़गांव में, ये भी लिख लीजिएगा। अच्छा एक क्वेश्चन और, केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान कहाँ पर है? Kolkata is the right answer, बिल्कुल सही। चलिए अगला सवाल पे चलते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? एक और क्वेश्चन संस्थान से जुड़े हुए, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास की बात की गई है दोस्तों, तो ये हैदराबाद में है, यहाँ पे आंसर सी कर लेंगे। लेकिन केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान है रुड़की में। दोनों चीजें अलग हैं यहाँ पे, एक है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान और एक है केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान, लेकिन दोनों अलग चीजें हैं, और वो है रुड़की में, ठीक है, और राष्ट्रीय ग्रामीण विकास है हैदराबाद में, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों देखते हैं 23। येन जो है किस देश की मुद्रा है? येन बिल्कुल जापान की मुद्रा है, C is the right answer. और दोस्तों आपको बता दें कि आज सुबह मैंने करंट अफेयर में पूछा था कि रशिया का करेंसी क्या है, तो वहां पे बहुत सारे लोगों ने आंसर यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में किया था। ये आंसर है दोस्तों रूबेल, याद रखेंगे क्या है, रूबेल। और विश्व में सबसे प्रभावशाली मुद्रा किसकी है सबसे ज़्यादा? तो अमेरिकन की है प्रभावशाली में, लेकिन महंगा नहीं है, क्योंकि महंगा तो आपके यूएई का भी है, ठीक है, याद रखेंगे। कुछ दिनार, ठीक है, दिनार यूएई अमेरिकन डॉलर से भी महंगे हैं, ठीक है ना, लेकिन सबसे प्रभावशाली है अमेरिकन डॉलर, ठीक है। और जिसके मुकाबले में विश्व की कुछ महत्वपूर्ण मुद्राएं हैं जैसे कि यूरो, येन, रूबल, युआन, ठीक है, ये सारे। सवाल नंबर चलते हैं 24 पे। दोस्तों कुचिपुड़ी किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? बिल्कुल आंसर कीजिएगा बी, आंध्र प्रदेश की is the right answer. Note कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। दोस्तों आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य एक होता है घंटा मृदाला, कुम्मी, सिद्धि मधुरी आदि, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 25 दोस्तों, पुस्तक है द इन्वेंटर्स ऑफ फ्लोरेंस, किसने लिखी है? द इन्वेंटर्स ऑफ फ्लोरेंस, जी हाँ, ये है सलमान रश्दी, जी हाँ, सी आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। और एक क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, तारिक अली ने, जो कि पाकिस्तानी एक लेखक हैं, ठीक है, वो कौन सी पुस्तक लिखी है उन्होंने? तो कैन पाकिस्तान सर्वाइव, ये पुस्तक लिखी गई है तारिक अली के द्वारा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 26, प्रतिवर्ष शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये सबसे आसान सवाल है, बचपन से आप लोग मनाते आ रहे होंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा ये 5 सितंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन का यह दिन जन्म दिवस होता है और एस राधाकृष्णन जो है हमारे देश के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं, इसलिए उनकी ये जी हाँ जन्म अवसर पे शिक्षक दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर, जी हाँ, और ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस लिख लीजिएगा 7 दिसंबर को। सीआरपीएफ की स्थापना 26 दिसंबर को हुई थी, जो कि 26 दिसंबर को इसका डेज मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर को, विश्व नागरिक दिवस 19 नवंबर को। तो ये आंसर आपके हो जाएंगे यहाँ पे। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों 5 सितंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन ट्वेंटी सेवन पे, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ? आज क्वेश्चन आसान है लेकिन जीके के ये क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बदल भी सकते हैं। बिल्कुल Lyons is the right answer, C कर लीजिएगा जिनका उत्तर लियोन्स आ रहा है। और लियोन्स जो है फ्रांस का एक शहर है दोस्तों, जो कि पेरिस के पास है। अच्छा, एक क्वेश्चन है दोस्तों कि नाटो का मुख्यालय कहाँ है? नाटो का तो ब्रुसेल्स है, लिख लीजिएगा। और यूरोपियन कमीशन ब्रुसेल्स है और यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी पेरिस में है। सवाल नंबर चलते हैं 28 पे, निम्नलिखित में से कौन सी अक्रिय गैस को आवर्त 5 में रखा गया है? अक्रिय गैस को, जी हाँ जेनॉन, जी हाँ नोट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जेनॉन, जी हाँ D is the right answer. और ये आवर्त के 5 में रखा गया है, जी हाँ गैसों में, ठीक है। और आधुनिक आवर्त सरणी में 5 में तत्वों में संख्या 18 है, ठीक है, 18 है तत्वों की संख्या। सवाल नंबर 29 पे चलते हैं, चलिए आंसर कीजिएगा, थोड़ा सा जूम आउट कर दे रहा हूँ यहाँ पे मैं आप लोग के लिए। वह विकल्प चुने जो कि संवहनी तंत्र के संदर्भ में सत्य है। बिल्कुल आंसर कीजिएगा, रक्त कम दबाव पर और उनमें झटके से और तेजी से बहता है। जी हाँ, संवहनी जो तंत्र है दोस्तों उसके संदर्भ में सही जो कथन है, यहाँ पे सत्य जो बोला गया है वो यही है कि रक्त जो है वो कम दबाव पर उनके झटके से और तेजी से बहना लगता है, ठीक है। चलिए तो याद रखेंगे। और देखिए यहाँ पे रक्त जो चाप है यानी कि जो ब्लड प्रेशर होता है मनुष्य का 120/80 का होता है, वो ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 30 दोस्तों, एस वी सुनील निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? बिल्कुल एस वी सुनील जो है दोस्तों ये हॉकी से संबंधित हैं। आंसर क्या कर लेंगे, B is the right answer. Note कर लीजिएगा यहाँ पे आंसर बी हो जाएगा। और 2014 के राष्ट्रमंडल खेल में रजत पदक जी हाँ प्राप्त हुआ है। 2012 की बात करें तो ओलंपिक खेल में हॉकी खेल का नेतृत्व किया गया है। ये सारे डेटाज आप लिख सकते हैं। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर 31, किस प्रक्रिया द्वारा कोई ठोस गैस में परिवर्तित होता है? फटाफट आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे।
बिल्कुल ऊर्ध्वपातन is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि कुछ ठोस पदार्थ ऐसे होते हैं जिनमें कि गर्म किए जाने पर ही वो द्रव्य अवस्था में अपने आप को बदल बदल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे, आंसर डी हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कौन सा समूह के पौधों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है? बिल्कुल ध्यान रखिएगा, आंसर बी हो जाएगा थैलोफाइट। थैलोफाइट समूह के पौधों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है। और जो थैलोफाइट होता है दोस्तों, आपको बता दें कि वनस्पति जगत का सबसे बड़ा एक वर्ग होता है, समूह होता है। जी हाँ, और इस समूह में पौधों का शरीर जो होता है दोस्तों, ये क्या होता है, सुकाय होता है, अर्थात पौधे जड़, तना और पत्ती जो भी होती है इनकी, वो विभक्त नहीं हो पाती हैं। ठीक है, आंसर यहाँ पे थैलोफाइट जरूर कर लेंगे। सवाल नंबर तैंतीस, नमीबा, नोट कर सकते हैं दोस्तों, नामीब नामीब मरुस्थल कहाँ स्थित है? नामीब, बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में है स्थित दोस्तों, आंसर ए कर लीजिएगा यहाँ पे। और नामीब मरुस्थल का जो पूरा क्षेत्रफल है वो तीन लाख दस हजार किलोमीटर स्क्वायर का है, ये आप ध्यान रखेंगे। सोमाली मरुस्थल सोमालिया में है, ये भी एक फेमस है मरुस्थल, बहुत बड़ा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, इनमें से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? बिल्कुल गेहूं जो है ये खरीफ फसल नहीं है, नहीं बोला गया है, ध्यान दीजिएगा, आंसर गलत मत कीजिएगा। गेहूं जो है एक क्या है, तो रबी फसलों में से एक है, ये आप लिख लीजिए साइड में कहीं, ये क्वेश्चन जरूर पूछेगा। और खरीफ फसलों के बारे में अगर बात कर ले दोस्तों, तो ये फसलें जून जुलाई में बोई जाती हैं और अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती हैं। और रबी फसलें, तो रबी फसलें अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर पैंतीस दोस्तों, किसको जानबूझकर अनबूझा, माफ कीजिएगा जानबूझकर नहीं, अनबूझा चूना कहा जाता है? थर्टी फाइव का आंसर कीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, आंसर कर लेंगे, इट्स ए कैल्शियम ऑक्साइड को कहा जाता है अनबूझा चूना, याद रखेंगे दोस्तों। कैल्शियम ऑक्साइड को जी हाँ, यहाँ पे हम लोग क्विक लाइम भी कहते हैं, ये भी आप लिख सकते हैं साइड में, अगर कॉपी कलम लेके बैठे हुए हैं तो जरूर लिखिएगा। और यह जो है इसका फॉर्मूला सी ए ओ होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स दोस्तों, चौथा और सरदेशमुखी वसूल करने के पीछे शिवाजी का मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, चौथ या चौथा कहते थे इसको। ठीक है, चौथ जो होता था एक तरह का कर होता था, उनके समय काल में टैक्स होता था, और सरदेशमुखी भी एक टैक्स होता था। तो इसको वसूल करने के लिए शिवाजी का मुख्य उद्देश्य वही था कि वे अपनी वित्तीय स्रोत का यह अनुपूरक चाहते थे, यानी कि उसको बढ़ाना चाहते थे और उससे अपने राष्ट्र की, अपने राज्य की सेवा भी कर सकते थे ऐसा। तो चौथ जो होता है दोस्तों, या चौथा कह सकते हैं इसको, क्योंकि एक क्षेत्र के बर्बाद ना करने के बदले में ना दी जाने वाली वो रकम को भी कहा जाता था। क्या है, किसी एक क्षेत्र को बर्बाद ना करने के बदले में दी जाने वाली रकम को वो हम लोग चौथ कहते थे, यानी कि घूस कह सकते हैं आपको आप, ठीक है, उस तरीके में।
चलिए तो यहाँ पे आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का, इट्स ए, वे अपनी वित्तीय स्रोतों को अनुपूरक चाहते थे, यानी कि उसके बदले में जी हाँ उनका जो क्षेत्र है वो बचा रहे, इसलिए। सवाल नंबर सैंतीस पे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे निम्नलिखित में से किसके अल्बुरक, जी हाँ अल्बुकर्क ने गोवा को प्राप्त किया? चलिए पुर्तगाली, गोवा की बात हो तो पुर्तगाली को याद रखिएगा, पुर्तगालियों को, जी हाँ। और गोवा भारत में पुर्तगाली का मुख्य केंद्र बना और एल्फेंसेंडो डी अल्बुरक जो थे, अल्बुकर्क जो थे सॉरी, भारत में पुर्तगाली राज्य के महत्तम गवर्नर भी रह चुके हैं। तो यहाँ पे आंसर कीजिएगा दोस्तों, ये जी हाँ क्षेत्र बीजापुर से संबंधित हैं, ठीक है, ये प्राप्त किए थे इसको, बीजापुर से अल्बुकर्क ने गोवा को प्राप्त किया था, ये भी आप ध्यान रखेंगे। 1502 ईस्वी की ये कहानी है। दोस्तों 38 नंबर पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसने विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और अंततः उसे कानून की मान्यता दिलवा दी गई? तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है आपके परीक्षाओं में, आंसर कीजिएगा। जी हाँ, Ishwar Chand Vidyasagar, B is the right answer. और यहाँ पे दोस्तों बता दें कि ईश्वर चंद विद्यासागर का प्रयास से 1856 ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह एक्ट बनाया गया था। आंसर बी हो जाएगा। सवाल नंबर उनचालीस, प्रांतीय स्वायत्तता किस एक्ट के द्वारा स्थापित हुई थी? बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स सी 1935 का एक्ट। जी हाँ, याद रखेंगे 1935 का एक्ट में और भी एक्ट है, जी हाँ, कुछ वित्तीय प्रांतों को लेकर, वित्तीय चीज़ों को लेकर, जिसमें आरबीआई का भी एक्ट आज शामिल है और ये इसमें अलग है, हर हर क्षेत्र के लिए अलग अलग होता है एक्ट, लेकिन जो प्रांतीय स्वायत्तता है ये हमारे संविधान में बताया गया कि 1935 का एक्ट जो है उसको स्थापित किया गया और वायसराय लॉर्ड वेलिंगटन के समय भारत सरकार अधिनियम एक सौ उन्नीस सौ पैंतीस को पास भी किया गया था। दोस्तों यहाँ पे question number 40, Pitt's India act किस वर्ष में पारित हुआ था? बिल्कुल आंसर करेंगे सी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। याद रखिएगा दोस्तों, पिट्स इंडिया एक्ट जो है ये इस किसके विरोध में इस्तीफा था? तो ये एक विरोध में इस्तीफा दे दिया गया था दोस्तों। वॉरेन हेस्टिंग फरवरी उन्नीस सौ सत्रह सौ पचासी में इंग्लैंड पहुंचा तो यहाँ पे दिया बर्क द्वारा उसके ऊपर महाभियोग लगा दिया गया इंग्लैंड में, जिसके चलते वो इस्तीफा भी दिया वहाँ पे और सत्रह सौ चौरासी में ये पारित किया गया था पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है, याद रखेंगे। तो दोस्तों आज के इस सिनारियो में हमने जो 40 प्रश्न आपसे पूछे, आपके कितने उत्तर सही हुए ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। वीडियो आपको कैसा लगा लाइक और शेयर करके ज़रूर बताइएगा और सुबह का छः बजे का वीडियो ज़रूर देखें और pdf थोड़ी देर के बाद आपको यहाँ पे अपलोड कर दी जाएंगे YT Education के टेलीग्राम पे, तो जल्दी जाइए और टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। जो लोग नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ जाकर pdf चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं कल सुबह छः बजे आपसे।